नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। दिल्ली शराब नीति केस में रविवार को गिरफ्तार किए गए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री manish sisodia को CBI जो है वो कोर्ट में पेश कर रही है और CBI ने रविवार को सिसोदिया से लगभग आठ घंटे तक पूछताछ की थी। जुलाई 2022 में दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने manish sisodia के खिलाफ CBI जांच की जो है वो सिफारिश दी थी और सक्सेना ने सिसोदिया पर नियमों को नजरअंदाज कर भ्रष्टाचार करने के आरोप लगाए थे। इसके बाद ईडी और CBI की तरफ से सिसोदिया के खिलाफ जांच शुरू कर दी गई थी। अब इस मामले में भारतीय जनता पार्टी ने नए टेंडर के बाद गलत तरीके से शराब ठेकेदारों के 144 करोड़ माफ करने के आरोप लगाए, जिसके बाद यह जांच शुरू हुई। सिसोदिया आम आदमी पार्टी के ऐसे दूसरे मंत्री हैं जिन्हें मात्र एक साल के अंदर ही केंद्रीय एजेंसी ने जो है गिरफ्तार कर लिया है। सत्येंद्र जैन के बाद दूसरे ऐसे मंत्री हैं। सिसोदिया की गिरफ्तारी तो हो चुकी है, लेकिन क्या ऐसे कारण रहे कि CBI को तुरंत जो है आठ घंटे की पूछताछ के बाद manish sisodia को इस मामले में शराब घोटाले में गिरफ्तार करना पड़ा? आइए आपको इसके बारे में विस्तार पूर्वक बताते हैं। आपको पूरे केस के बारे में अगर बताएं तो रिपोर्ट्स में CBI के सूत्रों से जो है ये बताया जा रहा है, जो हवाले से खबर आ रही है CBI के हवाले से, कि पिछले साल 19 अगस्त को CBI ने दिल्ली एक्साइज डिपार्टमेंट की छानबीन की थी। वहां से एक डिजिटल डिवाइस को सीज किया गया था। इस डिवाइस से CBI को यह पता चला था कि लिकर पॉलिसी का एक दस्तावेज एक ऐसे सिस्टम को भेजा गया था जो एक्साइज डिपार्टमेंट के नेटवर्क में था ही नहीं। तो वहां से एक क्लू मिला CBI को। इसके बाद CBI ने एक्साइज डिपार्टमेंट के अधिकारी को पूछताछ के लिए बुलाया था और उस अफसर ने एक सिस्टम की जानकारी दी जिसे एजेंसी ने इस साल 2023 में 14 जनवरी को सिसोदिया के दफ्तर से जब्त किया था। ये वो क्लू जो है जो जुड़े थे। अब इस सिस्टम की ज्यादातर फाइल्स जो हैं वो डिलीट कर दी गई थी, लेकिन अपनी फॉरेंसिक टीम की मदद से CBI ने इस डेटा को हासिल कर दिया। जो डाटा डिलीट किया गया था वो फॉरेंसिक टीम ने उसको जो है खोज निकाला। फॉरेंसिक जांच में यह पता चला कि दस्तावेज जो है वो बाहर से बना और व्हाट्सएप पर उसे रिसीव किया गया। ये सब जानकारियां हाथ लगने के बाद CBI ने 1996 बैच के ब्यूरोक्रेट को जांच के लिए बुलाया। ये ब्यूरोक्रेट सिसोदिया के सेक्रेटरी के तौर पर काम कर चुके थे और सूत्रों के मुताबिक अफसर ने CBI को बताया कि मार्च 2021 में manish sisodia ने उन्हें केजरीवाल के दफ्तर में बुलाया था, अरविंद केजरीवाल के दफ्तर में बुलाया गया था। वहां पर अफसर को शराब नीति ड्राफ्ट पर मंत्रियों की रिपोर्ट दी गई। इस दौरान सत्येंद्र जैन, जो इस समय जेल में है, वो भी वहां पर मौजूद थे।
और अफसर ने बताया कि इस ड्राफ्ट रिपोर्ट से ही 12 फीसदी प्रॉफिट मार्जिन का नियम आया और इस नियम के लिए कोई चर्चा हुई हो या इससे कोई जुड़ी फाइल हो, उसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं मिला यहां पर CBI को। सबसे बड़ा क्लू मिला यहां कि कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। रविवार को CBI इस ड्राफ्ट रिपोर्ट के बारे में manish sisodia से सवाल करती है और manish sisodia इस सवाल की जानकारी जो है साझा करने से इंकार कर देते हैं, मना कर देते हैं। अफसर का यह बयान फरवरी की शुरुआत में मजिस्ट्रेट के सामने जो है वो रिकॉर्ड किया गया था और manish sisodia से 8 घंटे की पूछताछ जो हुई उसमें उनके करीबी दिनेश अरोड़ा का सबसे बड़ा रोल है। आइए आपको चार अलग-अलग पॉइंट्स से इस बारे में समझाते हैं। सबसे पहला पॉइंट, मीडिया रिपोर्ट्स में CBI सूत्रों के हवाले से बताया गया कि जब लिकर पॉलिसी के जरिए कारोबारियों को फायदा पहुंचाया जा रहा था तो उसी दौरान manish sisodia ने एक दिन में 3 फोन बदले थे। एक दिन में 3 फोन बदले गए थे। CBI ने गिरफ्तारी के बाद कहा कि सिसोदिया से जो सवाल किए गए उनका जवाब संतोषजनक नहीं था, वो जवाब संतोषजनक नहीं लगे और गिरफ्तारी जो है वो शराब नीति में गड़बड़ियां और इसकी जो जानकारी है वो निजी लाभ पहुंचाने के मामले में की गई है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। CBI ने कहा कि सिसोदिया ने कई अहम सवालों के जवाब टाल दिए, जवाब ही नहीं दिए। लेकिन जब हमने उनके सामने सबूत भी पेश किए, CBI ने सबूत पेश किए, लेकिन manish sisodia ने जांच में सहयोग नहीं किया। एजेंसी ने कहा कि उनसे गहराई से पूछताछ के लिए अब उन्हें कस्टडी में रखना बेहद जरूरी है। यह दूसरा अहम पहलू है कि क्यों उन्हें गिरफ्तार किया गया manish sisodia को। तीसरा पॉइंट, CBI ने बताया कि manish sisodia से 8 घंटे तक जो है वो लगातार पूछताछ की गई। सिसोदिया से शराब नीति, दिनेश अरोड़ा से manish sisodia के कनेक्शन के बारे में सवाल किए गए, लेकिन manish sisodia ने कई फोन कॉल्स भी किए हैं, कई फोन सेट भी नष्ट किए हैं। क्यों किए गए वो फोन सेट नष्ट? उनकी डिटेल के आधार पर सिसोदिया से सवाल पूछे गए। तो ये देखिए कितने अहम पहलू हैं, इस बारे में आम आदमी पार्टी कहीं जिक्र नहीं कर रही। अगला पॉइंट है कि दिनेश अरोड़ा दिल्ली के जो है वो एक कारोबारी हैं, उनका रेस्टोरेंट है। इसी मामले में ईडी ने जांच भी की है और उसमें दिनेश अरोड़ा को manish sisodia का करीबी बताया गया है। जांच एजेंसी ने कहा कि दिनेश अरोड़ा से आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने चुनावी फंडिंग के संबंध में बात की थी। वही संजय सिंह आज बौखलाए हुए दिखाई दे रहे हैं हर जगह। इसके बाद अरोड़ा ने कई कारोबारियों से फंडिंग में जांच सहयोग जो है वो मांगी और विधानसभा चुनावों के लिए सिसोदिया को 82 लाख रुपए दिए।
शराब नीति केस की जांच शुरू होने के बाद दिनेश अरोड़ा सरकारी गवाह बन गए। उन्होंने ही मनीष सिसोदिया और कई बड़े आप नेताओं का नाम लिया था। वही संजय सिंह जो आज घूम रहे हैं यहां पर अडानी अडानी करते, फंडिंग यहां पर कैसे रेस्टोरेंट से ली जाए, उनका नाम सामने आ रहा है। सिसोदिया दिल्ली के दूसरे ऐसे मंत्री हैं जो गिरफ्तार हुए हैं। जून 2022 से अगर बात की, सत्येंद्र जैन जेल में हैं और अभी बिना विभाग के मंत्री हैं अभी भी सत्येंद्र जैन। मामले में अब तक आम आदमी पार्टी के ही प्रवक्ता विजय नायर समेत कई बड़े लोग, कई बड़े नेता जो है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। दरअसल नई शराब नीति को लेकर 22 जुलाई 2022 को दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने मनीष सिसोदिया के खिलाफ CBI जांच की मांग की थी और जैसा हमने आपको पहले भी बताया कि सक्सेना ने केजरीवाल सरकार के मंत्री मनीष सिसोदिया पर नियमों का नजरअंदाज कर भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाया था, जिसके बाद BJP ने पूरा हंगामा किया। दिल्ली की सड़कों पर प्रदर्शन किए गए कि किस हिसाब से जो है इसको लागू किया गया, फिर उसमें 144 करोड़ रुपए जो है वो माफ करने के आरोप लगाए गए, जिसके बाद लगातार संघर्ष चल रहा था और अब आखिरकार मनीष सिसोदिया जेल में है, गिरफ्तार हो चुके हैं। शराब नीति घोटाले की जांच से लेकर पूरी गिरफ्तारी तक अगर हम आपको टाइमलाइन से समझाएं तो 17 अगस्त 2022 को CBI ने आबकारी नीति में मनीष सिसोदिया और उनके साथ 13 अन्य लोगों के खिलाफ जो है एफआईआर की और एलजी विनय कुमार सक्सेना ने जांच के आदेश दिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं 19 अगस्त को, 19 अगस्त 2022 को CBI ने मनीष सिसोदिया और आम आदमी पार्टी के तीन अन्य सदस्यों के आवास पर छापा मारा। उसके और तीन दिन बाद 22 अगस्त को ईडी CBI से मामले की जानकारी लेती है और इसमें CBI के बाद ईडी की एंट्री होती है, मनी लॉन्ड्रिंग का जो मामला है वो दर्ज किया जाता है। उसके बाद 30 अगस्त को आगे बढ़ते हैं तो 30 अगस्त को सिसोदिया के पीएनबी में जो बैंक लॉकर हैं उनकी तलाशी की जाती है और फिर आगे बढ़ते हुए 27 सितंबर को आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता विजय नायर को गिरफ्तार किया जाता है। 28 सितंबर को ईडी ने कथित दिल्ली शराब घोटाले के आरोपियों में शामिल शराब कारोबारी समीर महेंद्रू को जो है गिरफ्तार कर लेती है। फिर अगले महीने बढ़ते हैं तो 10 अक्टूबर को CBI इसी मामले में अभिषेक बोनपल्ली को गिरफ्तार करती है। वो दक्षिण भारत के शराब कारोबारियों की पैरवी कर रहा था और उसके छह दिन बाद CBI जो है मनीष सिसोदिया से पहली बार 9 घंटे तक पूछताछ करती है। फिर उसके लगभग डेढ़ महीने बाद 25 नवंबर को CBI जो है सात लोगों के खिलाफ चार्जशीट पेश करती है, जिसमें सिसोदिया का नाम उस समय शामिल नहीं था। लेकिन उसके पांच दिन बाद ही मनीष सिसोदिया के करीबी अमित अरोड़ा को गिरफ्तार कर लिया जाता है। ईडी ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव की बेटी के कविता को भी जो है इसमें नामजद किया। धीरे धीरे ये केस आगे बढ़ता है। फिर 14 जनवरी 2023, जैसा हमने आपको पहले बताया, डिप्टी सीएम Manish Sisodia के ऑफिस पर रेड की जाती है, जो कंप्यूटर जब्त किया जाता है, जो हमने आपको खबर दिखाई थी, वहीं से सारा क्लू मिला है सिसोदिया के खिलाफ। और 19 फरवरी को CBI ने सिसोदिया को बुलाया पूछताछ के लिए, लेकिन वो नहीं गए। Manish Sisodia एक हफ्ते का समय मांगा गया कि कोई और तारीख पर पूछताछ की जाए और वो समय मिल जाता है। फिर 26 फरवरी को पूछताछ के लिए सिसोदिया पहुंचते हैं CBI ऑफिस, जहां पर उनसे आठ घंटे तक लगातार सवाल जवाब किए जाते हैं और संतोषजनक जवाब नहीं मिलते हैं, कॉपरेशन जो है वो नहीं मिलता है यहां पर Manish Sisodia की तरफ से, जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। बहरहाल अब अगर बात की जाए तो यहां पर Manish Sisodia जो लगातार बात कर रहे थे इसमें कि उनको जो है प्रताड़ित किया जा रहा है, लेकिन अब सच्चाई ये है कि वो सलाखों के पीछे, और जो CBI के सूत्रों से बताया जा रहा है कि कई सारे ऐसे सवाल थे जिन सवालों का जवाब यहां पर नहीं दे पाए हैं Manish Sisodia. ना तो संतोषजनक जवाब कुछ मिले हैं और जो सबूत पेश किए उनको लेकर भी Manish Sisodia कुछ नहीं बोल पाए। अब बड़ा सवाल यही कि जो लगातार आम आदमी पार्टी ये क्लेम कर रही है कि कैसे जो है उनको फंसाया जा रहा है, केजरीवाल को फंसाया जा रहा है, लेकिन जो ये पूरी हमने आपको टाइमलाइन बताई, पूरी जो चीजें विस्तार पूर्वक बताई कि किन किन पहलुओं से गिरफ्तारी करने का कारण क्या था। गिरफ्तार तो हुए हैं, आम आदमी पार्टी कह रही है गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार कर लिया, लेकिन क्यों गिरफ्तार किया इस पर आम आदमी पार्टी क्यों नहीं बता रही कि वहां पर Manish Sisodia कॉपरेट नहीं कर रहे CBI के अफसरों के साथ। जो अरविंद केजरीवाल कहते थे हम तो खुशी खुशी जो है गिरफ्तारी दे देंगे, हमने कुछ किया ही नहीं है, Manish Sisodia तो बेकसूर है, वो कट्टर ईमानदार है, उसको भारत रत्न मिलना चाहिए। और लेकिन जब CBI के सवालों का सामना करना पड़ा तो उसमें बौखलाए हुए Manish Sisodia दिखाई दिए, कॉपरेट नहीं कर रहे, इसीलिए CBI की तरफ से उन्हें गिरफ्तार किया गया कि कस्टडी में लेकर के पूछताछ करना बेहद जरूरी है अगर इस शराब घोटाले का सच देश के सामने लाना है। बहरहाल अब इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।